तो यह जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टन वीडियो है और आपने देखा होगा मेरे जो वीडियो होते है वो काफी अलग टाइप के होते है जिसमें आपको काफी सारी इंसाइट्स मिलती है और आपका जो वीजन है वो ब्रॉड होता है और इसी टाइप का वीजन की जरूरत होती है एक्जाम में आपको डिस्किप्टिव आंसर लिखना है आपको एसे तो यह थर्ड है तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि फर्स्ट एंड सेकंड अर्बिंजर क्या है और इसके उपर डेफिनिटली क्वेशन आने वाला है फेज वन में हो या ESI में हो या फैनास में हो इसके उपर फ्रोड डिटेक्शन इतना important है मैं आपको RBI annual report के बारे में भी बताऊंगा और आप news देखिए financial frauds बहुत आजकल हो रहे तो इसके उपर ऐसे भी आ सकता है और इंट्रो में भी ये पूछा जा सकता है तो बहुत ही important ये topic है और ये hackathon है इसके बारे में भी आप देखिए अगर आपको interest है अगर आपको इंट्रो में अलग आपका एक impression छोड़ना है तो आप ऐसे hackathon में at least participate करिए आपके ideas भेजिए भले वो select होते है नहीं होते है उसे कुछ फरक नहीं पड़ेगा लेकिन आप इंट्रो में बता सकती किसर मैं ये try किया था इसमें prices भी है 40 lakh का 20 lakh का 5 lakh का price मिलना ये हमारा aim नहीं है हमारा aim मिलना है RBI में job मिलने का उसमें इस तरीके से price आपको हरमन्त मिलेगे एक से 2 lakh रुपे का आपको job मिलेगा तो आपको ये definitely try करना है जिनको possible है जिनको ideas है जिनको interest है या फिर आपके कोई friends होंगे जो IT sector में काम करती उनको भी आप ये बता सकते तो चलो हम आगे video start करते है ये है हमारा RBI का प्यारा website इस पे आपको daily जाना है मैं तो पिछले 10-15 साल से everyday जाता हूँ जब मैं RBI में था तब तो जाना ही पड़ता था और उसके बाद जब मैंने पढ़ाना start किया मेरे पढ़ाने के purpose के लिए और मैं जो investment करता हूँ अलगले घेरिया में आपका जो horizon है वो बढ़ाने के लिए investment का पैसे का और बाकी economy में क्या चल रहा है आपको यहाँ पे daily at least 15 minutes spend करना है आपके लिए तो बहुत important है क्यों करना है तो यहाँ पे आपको daily जाना ही पड़ेगा अभी यहाँ पे देखिए Reserve Bank of India launches his third global hackathon Harbinger 2024 तो यहाँ पे जाके open करना है फिर उसके बाद यह open हो जाएगा क्या है theme क्या है हर एक इस में कुछ न कुछ theme होता है अब यहाँ पे zero financial frauds यहाँ पे तीन theme है हम आगे जाके देखिए कि सब themes है और second number का theme है being divyanger friendly यानि कि जो लोगों को कम दिखाई देता है या नहीं दिखाई देता है उनकी लिए कुछ नए innovative solution ठूणना ठीक है इस पे prices भी है और यह global है कहते होने यहाँ पर foreign के लोग भी participate करते हैं और आप भी participate यहाँ पर कर सकते हैं तो यह है आमारा RBI का annual report यहाँ पर page number 131 के नीचे 132 वाला जो page number है वहाँ पर fraud analysis के बारे में यहाँ पर लिखाए तो अभी यह आपको detail में पढ़ना है मैं आप यहाँ बस आपको एक short यहाँ पर एक insight देता हूँ कि अगर आप देखेंगे 2021-22 में total जो frauds का जो amount था यह दे ठीक है और उसके बाद यह जो है वो 14,000 करोल कम कम हुआ है लेकिन अगर आप ultra trend डेखेंगे दूसरा trend number of cases पहले कम थे उसके बाद 13,000 हुए फिर 36,000 हुए यानि कि अभी उन्होंने क्या किया है कि जो जैसे क्या है इसका मतलब क्या है कि पहले बड़े amount के fraud होते थे अभी क् ज़्यादा amount, fraud का number ज़्यादा हुआ है और amount कम हुआ है यानि कि यहाँ पर directly जो loss हो रहा है वो common people को यहाँ पर loss हो रहा है और चोटे चोटे frauds क्या होते हैं कभी कभी पकड़ना मुश्किल होता है क्योंकि जब आप bank में काम कर रहे है तो अगर मान लीजिए suppose कि हम क्या करत आलीजी किसी ने 10 रुपे का 50 में और 100 में अगर गफला करना चालो कि तो हमारे महाँ पर नजर नहीं जाएगी इसका मतलब यह है कि अभी जो fraudsters है वो छोटे चोटे amount का कर रहे है क्योंकि bank में भी मैं भी जब inspection करना जाता था जब आया RBA में था inspection department में यानि कि यह department of supervision में तो वहाँ पर हमारी नजर बड़े account पर होता था लेकिन मैंने एक बार चोटे account वाले भी fraud पकड़ा था एक bank पर तो यह आपको यहाँ पर देखना है कि किस type का trend change हो रहा है यह आपको इंटरू में बूचा जा सकता है इसके उपर direct MCQ भी आ सकता है और कुछ descriptive का question answer भी amount में है तो अगर आप देखेंगे advances में यह तो सबको idea लगा सकते लेकिन number 2 पे अगर आप number में देखेंगे तो card and internet पे हो रहा है और आप balance sheet atom जो है वो 0.2 क्योंकि यह पर transaction होगा यह बड़ा होगा क्योंकि 0.2 है लेकिन यहाँ पर आप देखो 30-40% है तो छोटी छोटी होता है ठीक है अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यह 0.2 में सिफ 2.4 overall इसका 2.4 आप देखेंगे तो यह near about आपका 1000 करोड क्या आसवाज जाएगा ठीक है तो यह जो है और balance तो आपको यह समझ में आना देखो इसको ही कहते है data analysis correct ठीक है data interpretation भी यह ही है data interpretation यानि कि whether you are able to interpret the data उसके बाद फिर अगर यह number देखी है फिर यहाँ पर देखेंगे तो maximum जो है advances में ज्यादा होते तो इसलिए bank में जो आप काम कर रहे है उनको बहुत ही careful रहना है जब आप loan देते तो that's why this is a very important activity तो आप यहाँ पर इसका number भी देख सकते कि exam में आ सकता है number of frauds में कौन-क descending order क्या है यह आपको पता भी होना चाहिए और कभी-कभी आप logically भी इसका answer निकाल सकते है correct तो अभी देखो यह third hackathon है क्या है यहाँ पर innovative solutions for existing challenges मतलब hackathon का मतलब क्या होता है कि जो problems है आपका आज के date में उसको आपको innovative solutions निकाल यहाँ पर problem statement दिया जाता है problem statement क्या होता है मैं and the solutions and primarily technology driven innovative solutions है to refine the existing process existing process जो है माल लिजे KYC की है या बैंक में जाते है पाधार की है या KYC की है या KYC की है उसमें आपको innovative solutions लगा के उसको refine करना तो यह देखो यह RBJR 12s के बारे में है अभी वाला two editions मैंने आपको पहले ही पूछा है कि क्या है वो आपको बताने यहाँ पर इ activities, fraud detection, social media analysis, monitoring tools for detection of digital payments, fraud and disruption यानि की जो publicly available information है उसके बेस पे ही हमें आपर solution निकालना है individually impaired जो लोग है one of the most vulnerable groups of the society की जिनको दिखाई नहीं देता है partially दिखाई देता है या पूरला नहीं दिखाई देता है तो उनके लिए हमें कोई solutions निकालने यानि कि उनकी जो life है financial transaction है वो आसानी से होने चाहिए ठीक है अभी क्या है यह problem statement है real time prediction and detection and prevention पहले real time करना है यानि कि fraud हो जाने के बाद identify करने में क्या बतलब है correct real time करना है उसको predict करना है detect करना है prevent करना यह चारो purpose है इसलिए मैंने उसको अलग अलग color में यहाँ पर दो different color में use करके दिया of frauds in the financial transaction using alternative resources of data including publicly available information यानि कि किसी का twitter का account है facebook का account है या बाकी बहुत सारे channels वहाँ पर क्या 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 हो कर रहे है youtube है कुछ कभी कभी कुछ schemes promote की जाती है कभी कभी जो क्या कहते है कि stocks का recommendation दिया जाता है ऐसे बहुत सारे frauds होते तो social media पर जो कुछ भी जाता है उसके base पर यह निकालना है तो आप इसको detail में आगे जाके पढ़ सकते है उसके विसमें क्या क्या करना है AI ML का use करना है API है data analytics है minimize the false positives अभी मुझे बताओ यह false positive क्या होता है यह statistics का एक concept है false positive comment section में भी example समझाइए मुझे पता यहां पर बहुत सारे statistics mathematics की भी लोग होंगे false positive का मतलब क्या है comment section में बताइए behavioral है biometric है social media data public domain में जो information available है उसके base वे कुछ ना कुछ solution निकालना है अभी क्या है ensuring transaction anonymity in token based cbd transaction while maintaining financial system integrity correct यहनकि cbd से जो transaction होते हैं वहाँ पर कि पता निजे से हम cash में मान दीजे मेरे पास 500 रुपय है 200 रुपय हम जाके मैंने पेपसी खरीदा मैंने कुछ गेहो लिया आटा लिया तो वो हमें पता निजे कोई किसी को आदत है जैसे मुझे तो drinking बेंगी कोई आदत नहीं है माली जे कोई वहाँ पर गया beer पिया लिकर पिया विस्की विस्की पिया तो वो अगर record होता है कि यहाँ पर आके यह कर लिया तो वो anonymity होनी चाहिए जो cash में होता है उसी तरीके से CBDC में होनी चाहिए इस type का आपको कुछ solution निकालना है correct उसके इसे बाद identifying mule bank accounts and payment wallets मूल का account मतलब क्या होता है किसी दूसरे का account लेके फिर वहाँ पर fraud करना ठीक है माली जी कोई गरीब आपके घर में काम कर रहा है या कोई खेद में काम कर रहा है या कोई मज़दूर है उसको बो account open करो उसके account में 40-50 लागाएगा फिर आप उसको 10-40 और पैसे निकल के चल देंगे तो ऐसे जो frauds है आपको पता है demontation time पे और अभी जो 2000 के accounts रूपीज जेने थे change करने थे उसमें काफी सारी हुए तो इस टाइब के भी frauds काफी होते है ये identify करना ये भी एक problem statement यहार है और ये दिव्यांगा friendly वाला theme number 2 है ठीक है to assist fully or partially visually impaired persons और अभी आपको पता है RBI है, NABAD है, CBI है अभी इनके exams आने वाले तीन महने के आसपास time period में होने वाले है कि आपने preparation start किया है अगर नहीं start किया है तो ये number है यहाँ पे आपके call कर सकते हैं यह हमारे पिछले तीन साल के genuine selection है आप यहाँ पे इनके नाम और फोटो देख सकते ह हमारे faculty के profiles भी आप यहाँ पे सकते हैं अगर आपको कोई भी information चाहिए exams के बारे में या RBI annual report कैसे पढ़ना है उसके बारे में तो आप comment section में पूछे मैं उसका answer दने का try करूँगा और मैं फिर से यहाँ पे आपको बताता हूँ आपको क्रिफ्स कंटेंट दिया जाएगा जिसके वजह से आपका फिर pressure 50% faster way में होता है आपका 30% time से होगा और revision नहीं करेंगे तो सारा आपने जो पढ़ा है आप भूल जाएंगे और success के लिए यह बहुत जरूरी है Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations